chikan matan खाना भूल जाओगे अगर ये सब्ज़ी एक बार आपने खा ली तो। इसको बनाते कैसे हैं चलिए देखते हैं। इसके लिए हम 200 ग्राम पालक लेंगे, इसको धुल लेंगे अच्छे से और ऐसे हम कट कर लेंगे। फिर एक हम बाउल में लेंगे, इसमें एक चम्मच नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसे हाथों से भी मिक्स कर सकते हो। फिर इसको हम 10-15 मिनट के लिए रख देंगे और हम एक तरफ़ कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम कुछ मसाले खड़े डालेंगे और प्याज डाल के इसको थोड़ा भूनेंगे। फिर इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को ऐड करके इसको थोड़ा भूनेंगे जब तक इनका कच्चापन ना निकल जाए। फिर इसको हम गैस बंद करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। और फिर हम देखते हैं हमारा पालक पानी छोड़ दिया है और इसको हम दबा के अच्छे से या कपड़े में भी आप ले सकते हैं इसको। मैंने तो नहीं लिया है कपड़े में, इसको पलटे से ऐसे दबा के इसको पानी निकाल लिया है। आप इस पानी का यूज़ कर सकते हो पराठे बनाने में या सब्ज़ी में भी। फिर एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें हम इसको डालकर पीस लेंगे, इससे दरदरा पेस्ट बना लेंगे। फिर इसमें हम दो स्पून बेसन डालेंगे। बेसन को डाल के हम थोड़ा मिक्स करेंगे। और इसमें अगर बेसन कम लग रहा है तो आप और बेसन बढ़ा सकते हो। मुझे तो कम लगा तो इसमें मैंने एक चम्मच और डाल दिया है बेसन। और फिर इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे जीरा, लाल मिर्च, गरम मसाला और थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और नमक डाल के इसको मिक्स कर लेंगे हाथों से ऐसे। और थोड़ा हाथों में चिपकने लगता है, इसलिए हम थोड़ा सा तेल लगा ले तो इसे चिपकना कम हो जाएगा इसका। फिर आटे से इसका डो बना लेंगे। फिर इसको लोई में दो लोई बना लेंगे, दो या तीन आप बना सकते हो, हम दो बनाए हैं। और इसको फिर चकले पे रख के आटा लगा के थोड़ा सा बेल लेंगे। बेलने के बाद इसको हम ऐसे स्प्रिंग जैसे हम रोल कर लेंगे, ऐसे हम इसको रोल बना लेंगे ऐसे करके। रोल बनाने के बाद हमने दो रोल बना लिए, दोनों रोल को हम रख के ऐसे कट कर लेंगे, क्योंकि ये रोल बहुत लंबा हो गया था इसलिए मैंने इसको कट कर लिया। फिर मैंने मोमो मेकर लिया है, मोमो मेकर में डाल के इसको मैंने स्टीम लगा लूँगी। आप चाहे कढ़ाई में रख के उसको उबाल सकते हो किसी भी बर्तन में। और फिर उबालने के लिए रख दूँगी इसको ढककर 10-15 मिनट के लिए। फिर मैंने मिक्सी जार लिया है, मिक्सी जार में हम टमाटर को डाल के अच्छे से पीस लेंगे। और पीस के हम इसके बाद में मैंने कढ़ाई में तेल लिया, तेल में कुछ मसाला डाला, फिर पेस्ट को डाल के भूनेंगे। और फिर हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा भूनेंगे पाँच मिनट तक धीमी आंच पर। और भूनने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे, जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, हरी मिर्च और गरम मसाले। आप अपने हिसाब से मसालों को और ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। और बनाने के बाद हम इसको धीमी आंच पे इसको हम भूनेंगे। मसाला हमारा बन गया है, इसको हम फिर पानी ऐड करेंगे। हमने दो कप पानी ऐड किया, आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हो। और फिर इसको हम ढक कर रख देंगे पाँच दस मिनट के लिए पकने के लिए। चलिए हम देखते हैं दूसरी तरफ़ हमारा ये स्टीम हो गया है, इसको मैं निकाल लूँगी तो ठंडा कर लूँगी। ठंडा करने के बाद हम इसको ऐसे पीसेस में, ऐसे लंबे लंबे पीसेस में, छोटे बड़े आप अपने हिसाब से काट सकते हो जैसे आपको पसंद हो। और फिर काट के इसको हम मसालों में डालेंगे। हम देखते हैं मसाले हमारे भी, मसाले भी तैयार हो गया है बन के। अब मसालों में हम ऐड करेंगे इसको और फिर पाँच दस मिनट के लिए इसको धीमी आंच पे हम इसको पकने देंगे ताकि इसमें हमारी जो ग्रेवी होती है चली जाती है तो अच्छा लगता है थोड़ा।
फिर इसमें हम धनिया डाल के इसको चलाएँगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। हमारी ये पालक की सब्ज़ी बनके तैयार है। पालक की सब्ज़ी ये कैसी लगी आपको, ये कमेंट करके ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.